इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं AEROFLEX INDUSTRIES लिमिटेड के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर थ्री के नंबर्स डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो डिस्कस करेंगे कंपनी के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट। सारी अर्निंग लैक्स में इन करोड़ में बात करने वाले हम लोग। क्वार्टर थ्री का डेटा है, टू का है, देन दिसंबर 2022 की अर्निंग्स थर्ड रो में, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स है। तो टोटल इनकम की अगर हम लोग बात करें तो ईयरली बेसिस पर अगर आप देखेंगे तो दिसंबर 22 में जो कंपनी की टोटल इनकम थी वो 65 करोड़ की थी, वो इस बार 74 करोड़ पे आ गई और क्वार्टर टू में 84 करोड़ की इनकम थी जो कम होकर 74 पे आ गई। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी की इनकम में गिरावट है इस बार, बट ईयरली बेसिस पे ठीक ठाक जंप हमें देखने को मिल रहा है। टोटल अगर एक्सपेंसेस की बात करें जो कि होते कंपनी के टोटल खर्चे, तो ईयरली एक्सपेंसेस 59 करोड़ से 60 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 69 करोड़ से 60 करोड़ पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी के एक्सपेंसेस कम रहे और ईयरली बेसिस पे बहुत ही नॉमिनल से खर्चे कंपनी के इस बार बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कंपनी को नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो दिसंबर 2022 में प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ 5 करोड़ के थे कंपनी को, वो इस बार 9 करोड़ पे आ गए और क्वार्टर टू में 11 करोड़ के प्रॉफिट थे जो इस बार 9 करोड़ पे। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ी बहुत गिरावट आई है, बट ईयरली बेसिस पे एक अच्छा खासा जंप हमें देखने को मिल रहा है। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा ईपीएस में। ईयरली प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस पॉइंट फोर फाइव से पॉइंट सेवन जीरो पे आ गया और क्वार्टरली पॉइंट नाइन फोर से कम होकर पॉइंट सेवन जीरो पे, क्योंकि कंपनी के क्वार्टरली प्रॉफिट में गिरावट है इस बार। तो ओवरऑल दोस्तों मिक्स तरीके के रिजल्ट हमें देखने को मिल रहे हैं। तो आपके पास AEROFLEX INDUSTRIES के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।